Hi, I am Yusuf और आप देख रहे हैं proactive investor. Proactive investor channel का पर्पस आपको फाइनेंशियली एजुकेट करना है कि आप किस तरह stock market में अपनी इन्वेस्टमेंट के साथ स्मार्टली प्ले करके अपने लिए एक पैसिव इनकम जनरेट कर सकते हैं। बहुत सारे व्यूअर्स मेरे से पूछ रहे थे कि आप कौन सा वेब ब्रोकर अकाउंट यूज़ करते हैं। सो, अगर आप यूएसए से हैं तो आप कोई भी रजिस्टर्ड अकाउंट इस वेब ब्रोकर के साथ ओपन नहीं कर सकते, क्योंकि मैं बात कर रहा हूँ Questrade की। But still you have a good option कि आप इसके साथ मार्जिन अकाउंट ओपन करके आप stock market में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, क्योंकि इवन कि आप इनके साथ मार्जिन अकाउंट ओपन कर सकते हैं। सो इनके जो ट्रेडिंग Commission Fee है वो एज कंपेयर टू दूसरे web broker almost 50% down है। सो, आज की मैं अपनी इस वीडियो में कवर करूंगा Questrade का ओवरव्यू और Questrade के जो स्टॉक का जो dashboard है उस वो और इसकी कुछ प्राइसेस को देखेंगे और उसकी प्राइस को कुछ दूसरे वेब ब्रोकर के प्लेटफॉर्म्स के साथ कंपेयर करेंगे। सो, इन तमाम चीज़ों को आज की मैं अपनी वीडियो में कवर करूंगा। So let's jump into my computer.
So viewers, जैसे ही आप मेरे चैनल पर आएंगे, अगर मैं चैनल का नाम बोलूं तो वो है proactive investor यूसुफ। जैसे ही आप मेरे चैनल को सर्च करेंगे तो आप मेरे चैनल के ऊपर आएंगे तो आपने फाइंड करना है save 50% commission free using trade. अगर मैं आज की वीडियो की बात करूं तो मेरी आज की वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी और इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो आप शो मोर के बटन पर क्लिक करें और वहां पे Questrade का referral link है। जब आप उस लिंक पर क्लिक करते हैं तो वो लिंक आपको Questrade के ऑनलाइन वेब ब्रोकर पर ले जाता है। वहाँ पर आप मल्टीपल ऑप्शंस देखेंगे। अगर आप Questrade में अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो मेरे इसी लिंक को यूज़ करके ओपन एन अकाउंट पर क्लिक करें। सो जब आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर मल्टीपल अकाउंट्स को देख सकते हैं, क्योंकि ये Questrade, जैसे कि मैंने Introduction में बताया कि ये कनाडा बेस है, सो यहाँ पर आपको तमाम कैनेडियन रजिस्टर्ड अकाउंट मिल सकते हैं, T F S A, R R S P और आर ई एस पी जो कि रजिस्टर्ड एजुकेशन सेविंग प्लान है, और आपको मार्जिन अकाउंट की भी ऑप्शन मिलती है। सो अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं तो आप login के बटन पर क्लिक करेंगे और इस अकाउंट को login कर लेंगे। सो चलें देखते हैं इसके कुछ फीचर्स। अगर मैं प्राइस की बात करूं, सो Questrade प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से दूसरे तमाम वेब brokers की निस्बत बहुत ज़्यादा रीज़नेबल है। रीज़नेबल इस सेंस में कि अगर हम देखें तो जब आप इसके ऊपर कोई भी स्टॉक बाय करते हैं, चाहे उसकी क्वांटिटी एक है या दस है, सो आपको मिनिमम फ़ी जो कि four dollar ninety five cent pay करने पड़ेंगे, जबकि मैक्सिमम फ़ी टेन डॉलर और टी एफ को बाय करने के लिए कोई फ़ी पे नहीं करनी पड़ती, जबकि सेल करते हुए इसकी फ़ीस भी four dollar ninety five cent और maximum nine dollar ninety five cent है। और ऑप्शंस के लिए आपको nine dollar ninety five cent pay करने पड़ेंगे। और अगर मैं मूव करूं लिटिल डाउन तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप बॉन्ड, जी आई सीज और म्यूचुअल फंड्स की भी फ़ी को देख सकते हैं। अब हम चलते हैं इसके एक्टिव ट्रेडर की प्राइसिंग पर। अगर मैं एक्टिव ट्रेडर की प्राइसिंग की बात करूं तो four dollar ninety five cent है, जो कि क्वाइट रीज़नेबल है, क्योंकि जो दूसरे मोस्टली वेब ब्रोकर हैं कनाडा में वो अप्रॉक्सीमेटली टेन डॉलर चार्ज करते हैं। और इसी के साथ अगर मैं कंपेयर करूं Questrade की Commission Fee की बात करूं तो उसको हम देखते हैं कनाडा में जो मौजूद टीडी का वेब ब्रोकर है वो पर ट्रेड आपसे nine dollar ninety nine cent charge करता है, जो कि स्ट्रेट फॉरवर्ड फ़ी है। इसके अलावा टीडी आपसे क्वार्टरली ट्वेंटी फाइव डॉलर भी चार्ज करता है, जबकि Questrade ना मंथली और ना ही ईयरली आपसे चार्ज करता है। और अगर हम आरबीसी की साइड पर देखें तो आरबीसी भी आपसे nine dollar ninety five cent per trade as a commission fee charge करता है। और अगर आपने फ़ीस को रिड्यूस करना हो six dollar ninety five cent तो उनकी एक कंडीशन है कि आपने वन फिफ्टी ट्रेड पर क्वार्टरली आपको करने पड़ेंगे, तो देन आपकी फ़ी nine dollar ninety five cent to six dollar ninety five cent हो जाएगी। सो ये थी इसका बेसिक कंपैरिजन फ़ी का Questrade का विद टीडी बैंक और आरबीसी। इसके अलावा अगर हम इसके देखें डाटा पैकेज, यूएसए में इसका जो डाटा पैकेज है वो है eighty nine dollar ninety five cent per month और कनाडा के डाटा पैकेज की भी सेम प्राइस है, लेकिन वो कैनेडियन प्राइस है eighty nine dollar ninety five cent. Now the question is कि इस अमाउंट को हम किस तरह रिड्यूस कर सकते हैं। इस अमाउंट को आप इस तरह रिड्यूस कर सकते हैं, इनकी एक कंडीशन है, अगर आप एक माह में तकरीबन forty eight dollar ninety five cent as a commission pay करेंगे तो आपको nineteen dollar ninety five cent rebate हो जाते हैं। और अगर आप फुली रिफंड करना चाहते हैं तो आपको minimum three hundred ninety nine dollar ninety five cent as a commission pay जब आप पे करेंगे तो फिर आपकी eighty nine dollar ninety five cent fully hundred percent refund हो जाते हैं। जबकि मैं दूसरे ब्रोकर्स की बात करूं, टीडी की या फिर आरबीसी की, सो वो अप्रॉक्सीमेटली हंड्रेड डॉलर अ मंथ आपसे चार्ज करते हैं।
ये जो है डाटा पैकेज ये मोस्टली उन लोगों के लिए जो डे trading करते हैं, क्योंकि वो एक दिन में बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शंस करते हैं। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं तो फिर आपको इन डाटा पैकेजेस की ज़रूरत नहीं है, बल्कि इसका बेसिक पैकेज वो आपके लिए इनफ है, क्योंकि डे ट्रेडर्स को मल्टीपल ट्रांजैक्शंस करनी पड़ती हैं, जबकि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में महीने में दो या तीन ट्रांजैक्शन करते हैं। अब हम देखते हैं इसके ऑनलाइन web broker के प्लेटफॉर्म को। सबसे पहले हम करते हैं login. जैसे ही आप login करेंगे तो आप एक ऑथेंटिकेशन कोड अपने मोबाइल पर रिसीव करेंगे, just for authentication. After authentication आप Questrade के dashboard पे जैसे लैंड करेंगे तो वो dashboard का टॉप पे आप देख सकते हैं समरी ऑफ द अकाउंट्स, आपके टोटल अकाउंट्स की समरी, जितने भी आपने Questrade में अकाउंट ओपन किए हैं, चाहे वो मार्जिनल है या फिर वो रजिस्टर्ड अकाउंट है। तो मेरे पास अभी करंटली TFS से एक ही रजिस्टर्ड अकाउंट है, तो उसकी जो समरी है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। सो आज की हम अपनी वीडियो में डिटेल में देखेंगे Questrade के स्टॉक के dashboard को। सो, मैंने टॉप पे क्लिक किया accounts and then I click on trading. Trading का ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद हम trading के इस dashboard पे आ जाते हैं। अगर मैं टॉप पे देखूं तो आप बैलेंस, पोजीशंस यानी कि कौन कौन से आप स्टॉक्स को होल्ड करते हैं, आपके ऑर्डर्स और ऑर्डर्स एग्जीक्यूटेड ऑर्डर कौन से हैं, और फिर वो आप ड्यूरेशन वाइज भी आप उनको सॉर्ट आउट कर सकते हैं, और फिर आपके पूरे अकाउंट की एक्टिविटीज़। मैं आज के अपनी वीडियो में भी बात करूंगा कि हम किस तरह इस सारे अपने dashboard को अपने अकॉर्डिंगली कस्टमाइज़ कर सकते हैं। सो सबसे पहले चलते हैं वॉच लिस्ट में। लेफ़्ट साइड पे जब मैंने वॉच लिस्ट पे क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मुझे वॉच लिस्ट नज़र आ रही है, ऊपर टेक है और नीचे मैंने टेक के दो स्टॉक्स ऐड किए हुए हैं, टेस्ला एंड एप्पल। यहाँ पे मैं अगर कोई और वॉच लिस्ट ऐड करना चाहता हूँ, वॉच लिस्ट से मुराद एक्चुअली stock market में ये वो स्टॉक्स होते हैं जिनको टाइम बाय टाइम हम ओवरव्यू करते रहते हैं। सो, मैंने एक और वॉच लिस्ट ऐड करनी है तो मैं यहाँ पे थ्री बटन्स पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करता हूँ मैनेज वॉच लिस्ट। यहाँ पे ऐड वॉच लिस्ट पे क्लिक करें और वॉच लिस्ट का नाम है सपोज हेल्थ हेल्थ केयर, मैंने किया ओके। अब हेल्थ केयर की एक वॉच लिस्ट क्रिएट हो चुकी है। आप यहाँ इस पॉपअप को क्लोज करेंगे और इस ड्रॉप डाउन में आएंगे तो आप देख सकते हैं कि हेल्थ केयर की ये वाली लिस्ट है। इस लिस्ट में अब हम स्टॉक्स को ऐड करेंगे। अगर मैं स्टॉक की बात करूं तो हेल्थ केयर का जैसे कि है चार्टविल, चार्टविल नर्सिंग होम का मैंने इसमें स्टॉक ऐड कर दिया है, तो आप देख सकते हैं उसकी बेसिक स्टैट्स। इन तमाम स्टैट्स को भी हम अपने अकॉर्डिंगली चेंज कर सकते हैं। आप इन थ्री वर्टिकल बार्स पर क्लिक करें और जो ऑप्शंस आप यहाँ पर शो करवाना चाहते हैं उसको प्लस के साइन से आप ऐड अप कर सकते हैं, और अगर आपने कोई ऑप्शन एग्जिस्टिंग ऑप्शन को रिमूव करना है तो माइनस के साइन पर। लेट्स सी के प्रैक्टिकली अगर हम देखें तो लास्ट की ऑप्शन है टेन सिक्सटी फाइव, इसकी लास्ट प्राइस थी। मैंने यहाँ पे क्लिक किया और मेरे पास ये लास्ट है, मैंने इस पर क्लिक किया और वापस जाते हैं तो देखते हैं यहाँ पे लास्ट की ऑप्शन गायब है। इसी तरह अगर आप कोई ऐसी ऑप्शन जो कि आप देखना चाहते हैं, तो जैसे कि ये जो स्टॉक्स था ये किस करेंसी में था, तो मैं करेंसी पे क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ पे आता हूँ तो देखते हैं अब ये कैनेडियन करेंसी में है। सो, इस तरह आप अपनी वॉच लिस्ट को कस्टमाइज़ कर सकते हैं और आप अपनी मल्टीपल वॉच लिस्ट भी क्रिएट कर सकते हैं। इसके नेक्स्ट ऑप्शन में आती हैं स्टॉक्स। किसी भी आप स्टॉक को देखना चाहते हैं, उसकी प्राइस, उसका रेवेन्यू, उसकी कौन सी एक्स डेट है या उसका डिविडेंड रेट क्या है, तो आप स्टॉक की स्क्रीन पर आते हैं और इसी स्टॉक की स्क्रीन पर आप अपने स्टॉक के लिए ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं, चाहे वो बाय का ऑर्डर है चाहे वो सेल का ऑर्डर है। सो, अगर जस्ट सपोज कि मैं एप्पल का स्टॉक देखना चाहता हूं तो यहाँ पर आप एप्पल का नेम या फिर उसका जो सिंबल है वो टाइप करें। देखें ऐप सबसे पहले एप्पल के स्टॉक का जो नेम है, देन उसका stock market जो कि नैस्डैक है, उसकी प्राइस, और रेड में आप देख सकते हैं डाउनवर्ड एरो है, जो कि इससे मुराद है कि आज ये स्टॉक 1.05 सेंट के साथ डाउन रहेगा और परसेंटेज में उसकी वैल्यू थी 0.78%। बाय एंड सेल के बटन पर क्लिक करके हम अपने स्टॉक को बाय या सेल कर सकते हैं। एप्पल के स्टॉक की ये यहाँ पर कुछ लिटिल बिट इंफॉर्मेशन है, हाई, ओपन, वॉल्यूम और शेयर्स और ईपीएस, अर्निंग पर शेयर, और बॉटम में आप देखेंगे इसका चार्ट। ये चार्ट आप मोस्ट पीरियड्स में देख सकते हैं, मल्टीपल पीरियड में, I mean to say one day का भी देख सकते हैं, five days, one fifteen days, one month and one year, जिस तरह आप देखना चाहते हैं या जो आप स्टैट्स निकालना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंगली। स्टॉक को अगर आपने बाय करना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो राइट वे ये वाला जो स्टैट है सारा सिंबल वगैरह वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर फिल फिल हो जाएंगे। मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो देखिए आपके ये वैल्यू ऑटोमेटिकली यहाँ पर फिल हो जाती है, वरना आप यहाँ पर भी मैनुअली एंटर कर सकते हैं। जब आप मैनुअली एंटर करेंगे तो स्टॉक की ऑप्शन आपको आएंगी। जस्ट सपोज नॉर्थ वेस्ट जो कि प्रॉपर्टी का स्टॉक है, मैंने क्लिक किया तो अब उसकी प्राइस यहाँ पे पॉपुलेट हो जाती है। क्वांटिटी टाइप करें, ऑर्डर टाइप सेलेक्ट करें और फिर ड्यूरेशन, और यहाँ पे आपने अपना अकाउंट सेलेक्ट करना है। तो इस तरह आप अपने स्टॉक्स को यहाँ Questrade के प्लेटफॉर्म से बाय कर सकते हैं। ऑप्शंस हैं और रिसर्च हैं। अगर आपने किसी भी स्टॉक के बारे में कोई भी रिसर्च करनी है तो इसके रिसर्च के टैब में आएंगे और रिसर्च में आप देख सकते हैं अर्निंग कोई भी स्टॉक की, फिर आप उसका dividend, analytical rating, guidance, economics and split के कौन सा स्टॉक कब है। और इसके अलावा आप किसी उसी स्टॉक्स के बारे में कुछ वीडियोस या कोई न्यूज़ देखना चाहते हैं तो ये टॉप पे दो tabs आपको नज़र आ रहे हैं कैलेंडर के अलावा भी। अलर्ट्स हैं जहाँ पे आप अलर्ट्स अपने लिए एक्टिवेट कर सकते हैं एज़ पर कन्वीनियंट। आप किसी भी स्टॉक के ऊपर उसकी डाउन प्राइस या अप प्राइस पे या किसी किस्म का जो अलर्ट आप किसी स्टॉक के ऊपर लगाना चाहते हैं तो आप इस टैब में सेट करते हैं। लेफ़्ट साइड पे जो पैनल है उसको आप मिनिमाइज़ और अपने अकॉर्डिंगली जिस तरह आप करना चाहते हैं कर सकते हैं। इस लेफ़्ट साइड के पैनल जहाँ से आप स्टॉक को बाय या सेल करते हैं वहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो स्टॉक्स आपकी पोजीशंस हैं एक्चुअली जो आपने बाय ऑलरेडी किए हैं वो भी आते हैं और आपकी बाइंग पावर वगैरह भी आप देख सकते हैं कि आपके पास कितना और ज़्यादा कैश है या जिससे आप स्टॉक को बाय कर सकते हैं। और इसकी जो मुझे सबसे अच्छी चीज़ लगी है कि आप इसको अपने अकॉर्डिंगली कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर मैं जाऊं इसके वॉच लिस्ट में या जिस तरह मैंने एक्सप्लेन किया कि आप इन वॉच लिस्ट में ये जो टॉप वाले attributes हैं किसी भी स्टॉक की उसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर मैं अकाउंट्स में जाऊं और अकाउंट्स में जाके पोजीशंस में, तो पोजीशंस में भी जो आती हैं जो आप एक्चुअली आपने अकाउंट स्टॉक्स होल्ड किए हुए हैं आप उनकी भी ये एट्रीब्यूट को अपने अकॉर्डिंगली कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसी तरह बैलेंस में जाते हैं अगर आप, तो आपको अपने जो भी पूरे अकाउंट का प्रॉफिट एंड लॉस आपको यहाँ पे नज़र आएगा। जैसे कि open P L N L से मुराद है कि करंटली जो आपने स्टॉक होल्ड किए हुए हैं उनके ऊपर आपको कितना प्रॉफिट एंड लॉस है। और पर डे के अगर आप देखें day wise profit and loss उसको भी कैलकुलेट करते हैं और आपका जो टोटल प्रॉफिट एंड लॉस है उसको परसेंटेज में भी कैलकुलेट करके शो करवाते हैं। तो यहाँ पे ये जो बेसिक सी इंफॉर्मेशन है जो कि आपके अकाउंट की पूरी डिटेल्स हैं कि आपके पास टोटल कितना कैश है और वो कैनेडियन में कितना है और वो यूएसडी में कितना है, और इसी तरह आपकी जो टोटल आपने जो इन्वेस्टमेंट किया है वो कितना है। So it's it's very informative और स्पेशली फिर मैं यहाँ पर कहूँगा कि ये प्लेटफॉर्म उन तमाम Beginners के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल है, क्योंकि यहाँ पर इसकी जो Commission Fee है वो as compare to other platform almost 50% है। क्योंकि अगर वहाँ पर आप 10 ट्रेड करते हैं तो आपको 100 डॉलर पे करना पड़ेगा। यहाँ पर अगर आप 10 ट्रांजैक्शन या 10 ट्रेड करेंगे तो in term of commission fee आपको सिर्फ 50 डॉलर पे करने पड़ेंगे। और अगर आप फर्स्ट टाइम हैं तो अगर आप मेरे इस लिंक को यूज़ करेंगे जो मैंने डिस्क्रिप्शन में एक्सप्लेन किया है, तो आप उसको यूज़ करके 50 डॉलर का रिबेट भी हासिल करेंगे, यानी कि आपके पहले 10 ट्रांजैक्शन फ्री ऑफ कॉस्ट होंगी।
सो व्यूअर्स, होपफुली आज की मैंने अपनी इस वीडियो में प्रीटी मच जस्टिफाई किया होगा कि मैं Questrade के web broker account को क्यों stock market या रिसर्च के लिए यूज करता हूं। अगर आप मेरे इस चैनल पर फर्स्ट टाइम हैं तो don't forget to subscribe my channel और बेल के आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। और अगर आप Questrade के अलावा कोई ऐसे प्लेटफॉर्म को जानते हैं जिसकी फ़ी Questrade की निस्बत बहुत ज़्यादा कम है या उनका रिसर्च टूल बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, तो उनको कमेंट में ज़रूर मेंशन करें ताकि मैं उनको भी देख सकूं। और मेरे इस चैनल को दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी मेरी इन तमाम वीडियो से फ़ायदा उठाकर वो भी stock market में अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो वो Questrade के थ्रू करके एक अच्छी अपने लिए पैसिव इनकम जनरेट कर सकें। और अगर आप Questrade के प्लेटफॉर्म के ऊपर अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में मेरे लिंक पर क्लिक करके अपने अकाउंट को ओपन करें ताकि आपको 50 डॉलर का रिबेट मिल सके। और उन 50 डॉलर से आप अपने पहले 10 ट्रेड फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं।